नमस्कार दोस्तों, प्रियमित्रों, जै श्री राम, राधे राधे, जै स्याराम, जै वागेश्वर धाम सरकार की जय, आप सभी को स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में आज की जो कहानी है. आज की ये कहानी सुनने के बाद आप हर काम पूरी इमांदारी और महंच से करोगे या कह लो ये कहानी आपको मजबूर कर देगी पूरी इमांदारी और महंच से अपना काम करने के लिए यह कहानी है एक गाव के लड़के की घर की मजबूरी और पैसों की कमी की वजह से वह दूर शहर काम करने के लिए जाता है ताकि वहां से वह कुछ पैसे कमा पाए जिससे उसका और उसके घर वालों का खर्चा पूरा हो पाए वह लड़का काफी दिनों तक काम की तलाश करता है और आकिरकार उसे काम मिल जाता है वह लड़का अपना सारा काम पूरी इमानदारी और निहंत से पुरे दिन करता है यह देखकर उसका मालिक खुश हो जाता है अब छे महीनों तक ऐसे ही चलता है छे महीने बाद वह लड़का अपने मालिक को कहता है अब मैं कुछ दिनों के लिए वापिस अपने घर जाना चाहता हूँ और उस लड़के को पूरी उम्मीद थी कि उसका मालिक उसे घर जाने से नहीं रोकेगा लेकिन उस लड़के के सोच से विपरीद उसका मालिक कहता है नहीं तुम्हें दो माहिने का थोड़ा और काम करना है और फिर उसके बाद अपने घर जा सकते हो लड़के को थोड़ा गुस्सा आता है लेकिन वह अपने गुस्से को शांत करके मालिक से पूछता है बताये मालिक कौन सा काम है उसका मालिक कहता है हमें एक घर खरीदना है तुम पुरे शहर में घुमो और तुम्हें जो सबसे अच्छा घर लगे वह घर खरीद लो और जैसे ही यह काम कत्म हो जाता है तुम वापिस अपने घर कुछ दिनों के लिए जा सकते हो यह सुनकर वह गाउं का लड़का खुश हो जाता है और जल्दी जल्दी घर को खरीदने का काम कत्म कर देता है वह मालिक के पास जाता है और कहता है मालिक मैंने सबसे अच्छा घर आपके लिए खरीद लिया है मालिक हैरान हो जाता है और कहता है सिर्फ दस दिनों में तुमने अच्छा सा घर खरीद भी लिया गाउं का लड़का कहता है हाँ ये घर काफी बढ़िया था इसलिए मैंने खरीद लिया और कहता है कि क्या अब मैं अपने घर कुछ दिनों के लिए वापिस जा सकता हूँ भला मैं दो दिनों में वापिस आजाओं। ये घर आप मेरे लिए खरीद रहे हो तो मैं धोड़ी और जानकारी प्राप्त करके इससे और अच्छा घर खरीदता। मालिक ने कहा मैंने तुम्हें दो महीने दिये थे और दस दिन में खरीद कर तुमने तुम्हारा नुस्कान किया है। इसी तरह जिंदगी में भी हमारे साथ यही होता है कहानी में जो मालिक था वह असल में वक्त था और हमेशा वक्त जाने के बाद कहते हैं कि अगर मुझे पाता होता तो मैं इससे भी अच्छा कर देता। इसलिए आप अभी जिंदगी में जो भी कर रहे हो उसे पुरे जुमून और मिहंत के साथ कीजिए। क्या पाता आप आज जो काम कर रहे हो वो आने वाले समय में आपको जिंदगी बदल दे।